हेलो दोस्तों, welcome back to new video. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे टेक्नो के फ़ोन में टच स्पीड को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं और परफॉर्मेंस को हम यहाँ पर कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। लाइक जैसे हम किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर कुछ टाइम लेता है। इस तरह से हमारा एप्लीकेशन ओपन तो हो जाता है, बट यहाँ पर जैसे हम इसे क्लोज़ करते हैं तो इस तरह से आप देख सकते हो यहाँ पर टाइम ले रहा है। जैसे कि हम किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेता है और इसे हम क्लोज़ करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से यहाँ पर टाइम ले रहा है। और यहाँ पर हम अगर नोटिफिकेशन पैनल को ऊपर से इस तरह से नीचे करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो आप कुछ इस तरह से टाइम ले रहा है। और क्लोज भी करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह से टाइम ले रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीन पर कुछ इस तरह से हो रहा है। तो इस तरह के परफॉर्मेंस को और यहाँ पर टच स्पीड को हम किस तरह से इंक्रीज़ कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको फुल इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल का आइकन बन के आएगा उसको आपको प्रेस कर लेना है और ऑल पर सेट कर देना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि इस सेटिंग को यहाँ पर इस तरह के परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करने के लिए आपको दो तरह के सेटिंग को करना पड़ेगा आपके फ़ोन में। ऐसे तो सेटिंग बहुत सारे हैं, बट यहाँ पर मैं आपको दो सेटिंग बताऊंगा और बाकी की सेटिंग मैं आपको किसी और वीडियो में कभी और बता दूंगा, क्योंकि यहाँ पर वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, इसलिए मैं आपको सिर्फ दो सेटिंग बताऊंगा। आपका प्रॉपर यहाँ पर फ़ोन का जो टच स्पीड है यहाँ पर फास्ट होने वाला है और यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको फास्ट होने वाला है। चलिए चलते हैं फर्स्ट सेटिंग की तरफ। तो यहाँ पर आपको चले जाना है सेटिंग में, अपने फ़ोन की सेटिंग में। आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह से सेटिंग को भी हमने ओपन किया तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है। तो यहाँ पर आपको सेटिंग को इस तरह से ओपन कर लेना और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको एक एसेसिबिलिटी करके ऑप्शन मिल जाता है। जी हाँ, हमें एसेसिबिलिटी को यहाँ पर देख लेना है। बहुत सारे फ़ोन में आप सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पर आपको एसेसिबिलिटी मिल जाएगा। बट यहाँ पर बहुत सारे फ़ोन में क्या होता है कि यहाँ पर एक एडिशनल सेटिंग करके दिया होगा आपके फ़ोन में। एडिशनल सेटिंग में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एसेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको चले जाना है आपके एसेसिबिलिटी सेटिंग में और इस तरह से हम एसेसिबिलिटी सेटिंग में चले आते हैं तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टच एंड होल्ड डिले। इस तरह से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा touch and hold delay to। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे फ़ोन में यहाँ पर लॉन्ग का ऑप्शन है, यहाँ पर सेलेक्ट होता है लॉन्ग का ऑप्शन में। जैसे आप कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन करते हो या बहुत सारे यहाँ पर आप नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर इस तरह से स्लाइड करते हो, आपको बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। तो इस तरह के सेटिंग को आपको क्या करना है, यहाँ से शॉर्ट का ऑप्शन दिख रहा है आपको, इस शॉर्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पर शॉर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हो यहाँ पर आपका पहला सेटिंग जो था यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। इस सेटिंग को कर लेना है आपके फ़ोन में। जो फर्स्ट सेटिंग मैंने आपको बताया टच एंड होल्ड डिले, इसको आपको क्लिक करके शॉर्ट के ऑप्शन पर टिक कर देना है। इस तरह से आपको कर लेना है। और दूसरा सेटिंग जो आपको करना है वो भी आपको एसेसिबिलिटी में ही करना है। यहाँ पर चलते हैं दूसरे सेटिंग की तरफ और यहाँ पर हम चलते हैं वापस से एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पे और यहाँ पर हम चले आते हैं तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। बट आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखना है रिमूव एनिमेशन करके।
इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। ये जो आप ऑप्शन देख रहे हैं रिमूव एनिमेशन का, इसको आपको इनेबल कर देना है। इस तरह से इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर जब भी हम यहाँ पर बैक करते हैं, जैसे कि यहाँ पर बैक के बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्विकली यहाँ पर ओपन हो रहा है और यहाँ पर क्लोज हो रहा है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर क्विकली यहाँ पर हम इसे बैकग्राउंड से रिमूव करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हो क्विकली नोटिफिकेशन पैनल यहाँ से हम देखते हैं क्विकली यहाँ पर ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है, ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है। इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हो किस तरह से यहाँ पर हमारा टच जो यहाँ पर प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, यहाँ पर क्विकली ओपन हो रहा है, कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिल रहा है, कोई भी यहाँ पर टच लैग देखने को नहीं मिल रहा है। आप इस तरह से अपने फ़ोन में टच को और परफॉर्मेंस को दोनों को यहाँ पर इंक्रीज़ कर सकते हो। दो सेटिंग थी और एक सेटिंग आपको डेवलपर ऑप्शन ओपन करने के बाद मिल सकता है, बट वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसके लिए हम दूसरा वीडियो बना देंगे। आपको अगर कमेंट कीजिएगा तो हम दूसरा वीडियो बना देंगे। अगर आपके फ़ोन में इस तरह का सेटिंग से आपको कोई भी यहाँ पर सोल्यूशन मिला होगा आपके फ़ोन में लैग की प्रॉब्लम से, तो यहाँ पर आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पर गुड इन्फॉर्मेशन ज़रूर कमेंट करें। सो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।